स्वागत है दोस्तों आपका amplifier World चैनल में। देखिए, आपकी स्क्रीन पर मैंने एक सर्किट diagram रखा हुआ है। ये सर्किट diagram single supply पर चलने वाला एक एनपीएन बेस्ड पावर एम्पलीफायर का सर्किट diagram है। इसके आउटपुट स्टेज में two N three zero five five transistor लगे हुए हैं और ये 1960 से लेके 1980 के बीच में ये काफ़ी ज़्यादा फेमस था, क्योंकि एक कॉस्मिक मेक का एम्पलीफायर आया करता था और भी बहुत सारे इस टाइप के एम्पलीफायर आया करते थे जो कि इसी टाइप के सर्किट diagram के ऊपर बेस्ड हुआ करते थे। और इस सर्किट की खास बात यह है कि कैपेसिटर कपल्ड होता है, इस वजह से आपको स्पीकर प्रोटेक्शन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। फ़िलहाल आज के दौर में इस टाइप के सर्किट का चलन लगभग ना के बराबर हो गया है। सभी सर्किट डबल सप्लाई पे आजकल काम कर रहे हैं और डबल सप्लाई से चलने वाले सर्किट का आउटपुट क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि उसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स बाकी कपल्ड एम्पलीफायर के मुकाबले ज़्यादा बेहतर होता है। हालांकि ऐसा नहीं है कि इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स किसी भी तरीके से कम है, ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का साउंड प्रोड्यूस करता है, लेकिन उसका वो आउटपुट पावर जो है, अगर आप दो तीस पचपन ट्रांजिस्टर लगाते हैं तो आपको आउटपुट पावर लगभग 40 से 50 वाट तक मिलता है, मैक्सिमम डिस्टॉर्शन के साथ 60 वाट तक हो जाता है। अगर आप इस सर्किट के कंपोनेंट्स पर गौर करेंगे तो आपको जो प्री स्टेज के ट्रांजिस्टर हैं उनके नंबर, यानी कि आपको इस टाइप के ट्रांजिस्टर के नंबर मार्केट में अब नहीं मिलते, इनकी जगह अदर नंबर के ट्रांजिस्टर मिलते हैं, तो उन्हें भी लगाया जा सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज इसी सर्किट के ऊपर मैंने एक सर्किट बना रखा है और उसको मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, अब तक आपने जिस सर्किट diagram को देखा उसी के हिसाब से एक ये सर्किट डिज़ाइन किया गया है, जो कि काफ़ी छोटे साइज़ में है। और इसको डिज़ाइन करने का मकसद ये है कि सबसे पहले तो मैं इसका साउंड आउटपुट क्वालिटी देखना चाहूँगा और ये 35 वोल्ट पर कैसे चल सकता है इसकी भी मैं टेस्टिंग करूँगा। अगर इस बोर्ड के डायमेंशन की बात की जाए तो ये दो इंच बाई दो इंच इसका साइज़ है और इसमें कोई ज़्यादा क्रिटिकल कंपोनेंट नहीं है, काफ़ी आसानी से मिलने वाले कंपोनेंट्स लगाए गए हैं, जैसे कि B D one thirty nine, B D one forty. Primary stage में अठारह पंद्रह ट्रांजिस्टर और दस पंद्रह ट्रांजिस्टर लगाया गया है। तो इस तरीके से ये बोर्ड तो आ, काम कर रहा है, लेकिन इसमें और कुछ टेस्टिंग करनी होगी, जैसे कि बायस ट्रांजिस्टर के साथ इसको किस तरीके से थर्मोकपल किया जाए और कितनी देर तक इसे कंटिन्यूस चलाया जा सकता है, शॉर्ट सर्किट होने पे ये कितना देर विथस्टैंड हो सकता है, ये सारी टेस्टिंग मैं थोड़ा करने के बाद में इसका एक फाइनल वीडियो आपको टेस्टिंग के साथ में लेके आऊँगा और उसके साथ आपको इसका पीडीएफ फाइल भी मिल जाएगा। तो हो सकता है ये सर्किट उन लोगों के लिए ज़्यादा हेल्पफुल हो जो कि कम रेट में गाड़ियों के लिए ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर बनाना चाहते हैं और स्पेशली बड़े स्पीकर के बजाय वो आठ इंच चार होम के स्पीकर पर ही अपना जो सिस्टम है वो लगाना चाहते हैं, क्योंकि अक्सर बड़े स्पीकर लगाने से कॉस्ट बढ़ जाती है और ये सर्किट कम कॉस्ट में बेहतर परफॉर्मेंस के लिए मैंने डिज़ाइन किया है। तो दोस्तों फिर इसकी टेस्टिंग के वक्त मिलते हैं और इसमें काफ़ी सारे आर एन डी करने के बाद में एक फ़ाइनल सर्किट जो मुझे मिलता है वो मैं आपके सामने लाना चाहूँगा। और इसके साथ साथ इस टाइप की बास ट्रेबल भी मार्केट में मिल जाया करती है, जो कि काफ़ी कम रेट में इस टाइप की बास ट्रेबल मिलती है, जो कि 50 से 60 रुपए के आसपास होती है। और इस टाइप का कन्वर्टर आपने देखा होगा कि अमेज़न या इस टाइप की साइट पर अवेलेबल होता है। तो ये कन्वर्टर भी लगभग तीन सौ रुपये के आसपास साइट पर मिल जाया करता है। तो ये सब कॉम्बिनेशन करने के बाद किस टाइप का एम्पलीफायर बनता है और उसका परफॉर्मेंस कैसा होगा,
तो यही सब आपको इस वीडियो के अगले पार्ट में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.